मैंने कहा सर मैं फ़ैन हूँ आपकी और मतलब ये तो मेरे लिए बहुत बड़ी बात है कि आप ऑफ़र कर रहे हैं।
खेसारी जी से आप मिले, बात हुई, ठीक है, लेकिन बात कैसी हुई खेसारी जी से, आपका डायरेक्ट कांटेक्ट कैसे हो गया?
<laughs>
खेसारी जी के साथ फिल्म करने के लिए आप कितना एक्साइटेड हैं?
टोटली मैडली एक्साइटेड।
यार कैसे हैं आप लोग? आज के डेट में भोजपुरी इंडस्ट्री में सनसनी मचा देने वाली एक Actress, आप सब दीवाने हो चुके हैं। आ, लगातार कमेंट्स आ रहे हैं कि बाबा Sapna Chauhan कमाल की Actress, beautiful talented Actress, Khesari भैया के साथ इनका बहुत सारा प्रोजेक्ट अभी आना चाहिए। हमारे साथ में आज बैठी हुई हैं, बहुत सारा चर्चा करेंगे इनसे। सपना जी, स्वागत है आपका हमारे चैनल Bhojiwood Entertainment में। कैसे आप?
मैं बहुत अच्छी हूँ। नमस्ते नमस्ते नमस्ते।
सपना जी, सबसे पहले तो कॉन्ग्रेचुलेशन आपको, क्योंकि अभी हाल में जितने भी गाना खेसारी जी के आए हैं उसमें से मैक्सिमम जो हंड्रेड मिलियंस वाले गाने हैं, सौ मिलियंस वाले, वो सब उन सभी गानों में आपने काम किया है। लोगों ने इतना ज़्यादा पसंद किया आपके और खेसारी जी के वीडियोस को कि आज वो सारे गाने सौ मिलियंस में हैं, तो आपको बहुत बहुत बधाई।
Thank you so much. ये तो ऑडियंस का प्यार है जो आज आप सबके सामने है।
आ, सपना जी, आ, आप जितने भी सौ मिलियंस गाने हुए उनमें से कोई आ, ऐसे गाने जो आपको सबसे ज़्यादा अच्छा लगा हो, टॉप टू गाना आप बता सकते हैं और गुनगुना भी सकते हैं, क्योंकि मैंने आपको शायद गाते हुए भी सुना है, आप बहुत अच्छा गाती हैं, मैंने कल शायद आपको गुनगुनाते हुए सुना है। हाँ, तो आ, एक बार बताइए दो गाना का नाम और वो गाना भी है आपको।
गाने मेरे सारे फेवरेट हैं जितने भी मैंने गाने किए हैं, because वो बहुत अच्छे हैं और हम लोगों ने बहुत मेहनत की है। तो ऐसे फेवरेट तो नहीं बोल सकती, लेकिन हाँ मैं गुनगुनाऊंगी दो गाने। आ, पहला गाना टमाटर जैसन, जो कि ऑडियंस ने बहुत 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 सारा प्यार दिया उसको।
बहुत, हाँ।
आ, कुछ इस तरह है कि आ, दांते से कटलो राते गालिया हो टमाटर जैसन।
हाय हाय हाय, अभी ला मेटकल ना हिला लिया हो टमाटर जैसा।
जी जी जी।
हाँ, दूसरा गाना।
एगो नचनिए कारण कनिया के भुलैल गैला ना।
अरे क्या बात है। सपना जी, आप कहाँ से हैं? मतलब आप भोजपुरी इंडस्ट्री में काम कर रही हैं, इतना अच्छा भोजपुरी गाना आपने गा भी लिया और कमाल का आपका, आपका लिपसिंग मैं दे, मैंने देखा, आज भी आपका सूट देखा, मतलब गजब का मिलाती। आप कहाँ से हैं?
आ, मैं हिमाचल से हूँ, हिमाचल प्रदेश मंडी से।
अच्छा, हिमाचल प्रदेश की लड़कियाँ बहुत सुंदर दिखती हैं क्या?
आ, नहीं ऐसा नहीं है, आ, जहाँ के लोग होते हैं उनकी खूबसूरती वहीं से होती है, मतलब ऐसा कुछ है।
क्या, क्या आ, आप क्या खाती हैं ऐसा, मतलब इतनी सुंदर दिखती हैं आप?
नहीं, जो सब खाते हैं, दाल चावल रोटी।
कोई राज सुंदरता का जो, जो मतलब अपने आप को और निखार सके लोग उसके लिए।
खुश रहिए हमेशा, पॉजिटिव वाइब्स, पॉजिटिव वाइब्स हमेशा इंसान को ब्यूटीफुल बनाता है।
आ, ठीक है। आप भोजपुरी इंडस्ट्री में आपका मतलब कैसे आगमन हुआ? आ, क्योंकि आप हिमाचल से हैं तो क्या भोजपुरी इंडस्ट्री में आने से पहले आप किसी और इंडस्ट्री में भी काम करती थी आ, फिर भोजपुरी इंडस्ट्री में डायरेक्ट आप आई हैं तो फिर वो सब कुछ बताइए।
जी आ, वैसे मैं बहुत सारी लैंग्वेज में काम कर चुकी हूँ, जैसे हिमाचली, उत्तराखंडी, पंजाबी, हिंदी और भोजपुरी।
हम्म, हम्म।
तो आ, मैं एक फ़िल्म के लिए आई थी। आ, एक फ़िल्म
पहले आपने किसमें काम किया सबसे पहले?
सबसे पहले मैं एक फ़िल्म के लिए आई थी। आ, वो अभी फ़िल्म का मैं अभी कुछ बोल नहीं सकती।
अच्छा ओके।
तो आ, फ़िल्म शूट नहीं हो पाया because उसका आधा शेड्यूल कहीं और शूट होना था।
हाँ।
तो उस बीच क्या हुआ कि जो चीज़ें मतलब उनका गैप पड़ा मतलब फ़िल्म का, तो उस बीच हमारी खेसारी जी से बात हुई। तो खेसारी जी से बात हुई तो उन्होंने कहा कि चलो आओ कुछ करते हैं, कुछ बड़ा कुछ करते हैं। तो देन इन्होंने मुझे गाना ऑफ़र किया। उन्होंने कहा कि आपको अच्छा लगेगा सपना जी अगर आप हमारे साथ हमारे भोजपुरी इंडस्ट्री में आएंगी तो। मैंने कहा सर मैं फ़ैन हूँ आपकी और मतलब ये तो मेरे लिए बहुत बड़ी बात है कि आप ऑफ़र कर रहे हैं। अ, तो इन्होंने गाना ऑफ़र किया, देन मैं आई, शूट हुआ। नचनिया कारण मेरा पहला गाना था और उस गाने को लोगों ने बहुत सारा प्यार दिया। Thank you so much.
मतलब नचनिया कारण गाना आपका पहला गाना था और भोजपुरी भोजपुरी में, और पहली बार आप भोजपुरी गाना में भोजपुरी इंडस्ट्री में उसी गाना के माध्यम से लॉन्च हुई।
एग्जैक्टली, मैं उसी गाने की वजह से लॉन्च हुई।
खेसारी जी से मैं मतलब बहुत गहराई से पूछना चाह रहा हूँ, आप उसको शायद बताने में दिक्कत हो मत बताइएगा, मैं कोई भी सवाल करूँ तो ठीक है। मतलब खेसारी जी से आप मिले, बात हुई, ठीक है, लेकिन बात कैसी हुई खेसारी जी से, आपका डायरेक्ट कांटेक्ट कैसे हो गया?
<laughs> मैं फ़िल्म करने गई थी वहाँ, फ़िल्म के सेट पे जो मेरी मदर का कैरेक्टर कर रही थी वो इनके फ्रेंड थे उनमें, तो उन्होंने मेरी बात कराई थी।
हम्म, हाँ,
मैंने उनको कहा था, मैं मतलब ऐसे ही नेचुरली हम लोग ऐसे Instagram रील्स देखते हैं ना, तो खेसारी जी का नथुनिया सॉन्ग आ गया। तो मैंने कहा ये गाना तो मुझे बहुत पसंद है और मुझे सर भी बहुत अच्छे लगते हैं, खेसारी जी मुझे बहुत अच्छे लगते हैं, बिकॉज़ मैं जहाँ से हूँ, जिस गांव से मैं हूँ, वहाँ पे भोजपुरी चैनल्स देखते हैं।
हम्म,
तो हम लोग मतलब मैंने देखे हुए हैं इनके गाने पहले से।
हाँ,
फिर मैं बिग बॉस में इनको देखा तो वो रहता है ना कि एक एक्साइटमेंट की एक बड़े स्टार के साथ आप काम करना चाह रही है।
हम्म।
तो फिर मैंने उनको बोला कि बात कराइए ना मेरी, तो उन्होंने कहा कि मैं बात कराती हूँ। फिर वैसे ही वीडियो कॉल पे बात हुआ,
आपको अभी क्या लगता है भोजपुर अ, अभी एल्बम की बात चल अ, आप एल्बम में काम कर रहे हैं, मूवी के बारे में कुछ बताइए कि भोजपुरी इंडस्ट्री में आ- आप कोई मूवी कर रही हैं आने वाले वक्त में किसी और के साथ या खेसारी जी के साथ?
जी ऑफ कोर्स मेरी एक फ़िल्म आने वाली है जियो मेरी जान पवन जी के साथ।
ओके।
और उसमें भी बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा मेरा, बहुत अच्छे से फ़िल्म कंप्लीट हुई है और I hope वो बहुत जल्दी आए because मुझे बहुत इंतज़ार है। It was my first film जो पूरी कंप्लीट हुई है और आएगी आगे।
ओके, खेसारी जी के साथ फिल्म करने के लिए आप कितना एक्साइटेड हैं?
Totally madly excited literally because हमारा बॉन्ड जो है वो बहुत अच्छा है। खेसारी जी बहुत कंफर्टेबल फील कराते हैं, कोई भी आए, कोई भी आर्टिस्ट हो, चाहे नया हो पुराना हो, पुराने उनके फ्रेंड्स रहते हैं, नया आर्टिस्ट जो आता है बहुत कंफर्टेबली उनको मतलब फील नहीं करने देते कि यार I am the superstar, तुम कौन हो भाई, ऐसा कुछ नहीं है।
लेकिन अभी तक किसी भी डायरेक्टर के नज़र में शायद मुझे लग रहा है ऐसा भी आपकी बातों से ऐसा लग रहा है कि किसी डायरेक्टर को अभी तक ऐसा लगा नहीं है क्या कि इन ये जोड़ी हिट है और फिल्म में लेना चाहिए, एल्बम में जब इतना कमाल कर रही है जोड़ी?
हाँ, बहुत सारे हमें मतलब ऑफ़र भी हुआ है, बट uh, मेरे uh, पिछले कुछ प्रोजेक्ट्स हैं जिनकी वजह से हम आगे फ़िल्म का नहीं सोच पा रहे हैं, क्योंकि मेरे जो पुराने प्रोजेक्ट हैं मैं वो सोच रही हूँ कि वो कंप्लीट करके then मैं फ्री होके हम लोग साथ में ज़रूर वर्क करेंगे।
ओके, अच्छा खेसारी जी के साथ आप काम करती हैं, कितना टफ है? क्योंकि खेसारी जी को आ, आप देखते होंगे, मैंने भी देखा है कि वो लगातार मशीन की तरह लगातार काम करते रहते हैं। आपको कभी ऐसा लगता है कि जैसे कि Actress तो जैसे दो तीन Actress हो जाती है दिन भर में खेसारी जी के साथ में, कभी ये शूट करती हैं कभी वो करती हैं, लेकिन आज मैंने देखा आप भी लगातार शूट कर रही थी उनके साथ में और वो कमाल का गाना था, तो आपको कितना कभी लगा है कि यार ये कैसे मतलब मशीन है क्या, मतलब कुछ क्या क्या?
हाँ, मतलब मैं सोचती हूँ जब मैंने फ़र्स्ट एल्बम किया था, क्योंकि हमारे जो पहाड़ी प्रोजेक्ट्स होते हैं या हिंदी प्रोजेक्ट्स होते हैं उनमें इतना ज़्यादा वर्क नहीं रहता है हीरो के लिए, क्योंकि उसमें क्या होता है ना, हीरो का अपना रहता है कि हाँ मैं इतने टाइम पे आऊँगा, इतने टाइम पे शॉट दूंगा, then मुझे रेस्ट चाहिए because मेरा अब मुझे ख्याल रखना है अपना, इसीलिए लोग मुझे प्यार करेंगे ना।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
तो खेसारी जी का ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, वो जितना काम करते हैं ना वो उतना ब्लश करते हैं, उतना उनके अंदर वो स्मार्टनेस और एक होता है ना ब्यूटी एकदम से पर्सनैलिटी दिखती है सामने।
हाँ। हम्म।
तो जितना ये काम करते हैं उतना इनकी पर्सनैलिटी दिखती है।
आज जो आपने खेसारी जी के साथ आपने आज कमाल कमाल का गाना, आज कितना गाना आप लोगों का जो है वो शूट हुआ है या हो रहा है?
हमारा एक गाना है, एक ही गाना है हमारा और बहुत अच्छे से शूट हो रहा है, कुछ नया कंटेंट आ रहा है।
एक गाना पे लगातार मॉर्निंग से आप लोग कई बार मतलब जा रहे हैं सेट पे, कई बार शूट कर रहे हैं।
एक्चुअली लोकेशंस चेंज कर रही है, प्रॉपर पूरा सेट बन रहा है, पूरा एकदम सेट वहाँ से।
अभी नाइट में, अभी नाइट में भी शूट है?
नहीं, मेरा कंप्लीट।
आपका कंप्लीट हो गया है।
जी, कंप्लीट हो गया।
अरे वाह, ये आ, किस कंपनी के लिए है आप बता दीजिए आप ही।
अभी वो दूसरे गाने के लिए जी, ये सारेगामा हम भोजपुरी कंपनी के लिए शूट हो रहे हैं गाना।
और आपको क्या लग रहा है ये वीडियो किस लेवल का होने वाला है और गाना भी आपने सुना है?
सारेगामा के हर वीडियोस एक अप मार्केट के होते हैं, सारे गाने, और जितने भी चैनल्स हैं, कोई भी चैनल हो, सबके बहुत अप मार्केट होते हैं। लेकिन जो हम लोग ये प्रोजेक्ट कर रहे हैं, इसमें जितनी हमारी मेहनत है, मैं ऑडियंस से यही चाहूँगी, because यहाँ की ऑडियंस इतनी प्यारी ऑडियंस है, बहुत सपोर्ट करती है। टचवुड, मैं बहुत लकी हूँ कि मुझे शुरू से लेके अभी तक और आने वाले टाइम पे भी मैं चाहूँगी मुझे वैसे ही प्यार करें जैसे शुरू से करते आए हैं।
जी जी, अभी आप झारखंड में हैं, जमशेदपुर में।
जी।
झारखंड की ये धरती आपको कैसी लगी? और आप पहले भी यहाँ पे आए हैं ना या पहली बार आए हैं?
नहीं, फर्स्ट टाइम।
तो हिमाचल से चल के आप बिहार आए, मुंबई आए, आ, बिहार आए खास करके, और बिहार से फिर आप झारखंड आए हैं, तो आपको क्या क्या मतलब कैसा फील हो रहा है इधर, अपनापन सा फील हो रहा है?
जी। जी, हाँ। जी। एग्जैक्टली, मैं झारखंड में यहाँ हूँ, बट मैं पहाड़ को मिस नहीं कर रही हूँ because मेरे चारों ओर पहाड़ हैं।
पहाड़ है आप, है ना?
<laughs> हाँ, मोस्टली हमें क्या होता है, हिमाचल छोड़ के आना पड़ता है, तो अ, एक रहता है ना कि यार हमारे वहाँ पे पहाड़ है, ये है, वो है, लेकिन यहाँ बिल्कुल कमी फील, मतलब ऐसी कमी नहीं महसूस हो रही है कि यार हमारे हिमाचल, हमारा हिमाचल, ये भी पूरा मतलब एक हिमाचल लग रहा है। पहाड़ बहुत ब्यूटीफुल है।
नहीं, चलिए बहुत अच्छा है और आप बहुत ब्यूटीफुल हैं, बहुत सुंदर हैं और काम भी आपका बहुत सुंदर है, सिर्फ चेहरा ही नहीं, शक्ल ही नहीं, काम भी बहुत ही सुंदर है। तो ऐसे ही सुंदरता के साथ में एकदम काम को करते रहिए और आपको बहुत बहुत शुभकामना है, बेस्ट ऑफ लक और thank you कि हाँ आपने मुझे वक्त दिया उसके लिए thank you तो है, बोल ही रहा हूँ, लेकिन Bhojiwood Entertainment के जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं उनको आप कुछ कहना चाहें अपने अंदाज में तो कह सकते हैं।
<laughs> मैं बस यही कहना चाहूँगी कि बहुत सारा प्यार दे, बहुत सारा आशीर्वाद दे और ऐसे ही ग्रो करते जाए। Thank you so much.
Thank you. मैं Mahesh Pandey, आप लोग देख रहे थे Bhojiwood Entertainment. मेरे साथ में थी ब्यूटीफुल Actress Sapna Chauhan जी। आपको अगर ये Interview पसंद आया है तो लाइक शेयर ज़रूर करें। Thank you, love you all.